नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical spots पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे यहाँ पे wazirx और Binance को लेकर के जो आपस में झड़प चल रही है, जो ईडी का जो नोटिस आया, जो मैसेज आया उसके बाद तो इसकी पूरी कहानी समझेंगे। साथ ही यहाँ पे ये भी डिसीजन लेने की कोशिश करेंगे कि क्या हमारा फंड wazirx के ऊपर सेफ है या नहीं। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पे ईडी की तरफ से जो ट्वीट आया था, इसमें इन्होंने मेंशन किया है कि ये wazirx cryptocurrency exchange के डायरेक्टर को यहाँ पे खोज रहे हैं, जिन्होंने यहाँ पे wazirx के एसेट्स 64.67 करोड़ को यहाँ पे इंस्टेंटली फ्रीज कर दिया है। क्यों किया है? क्योंकि यहाँ पे ये पाए गए थे कि इन्होंने लोन ऐप कंपनीज और मनी लॉन्ड्रिंग में यहाँ पे परचेज एंड ट्रांसफ़र के लिए वर्चुअल एसेट्स को यहाँ पे इन्होंने पकड़ा है। तो ईडी बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही स्मार्ट होती है, आपकी आपकी किसी भी तरह के एक्टिविटी को यहाँ पे वो रीड कर लेती है। तो इस तरह के बड़े आ, मतलब एक तरह से मनी लॉन्ड्रिंग में wazirx का नाम आया है, वो पकड़ा गया है, इसलिए उन्होंने इस तरह का कदम उठाया है। जैसे ही ये न्यूज़ आया उसके बाद से आप देख सकते हैं लगातार सीजेड Binance की तरफ से यहाँ पे ट्वीट आना शुरू हो गया। आप इनके ऑफिशियल Twitter अकाउंट पे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे इन्होंने बताया है, मैं एक एक ट्वीट आपको यहाँ पे बताऊं कि ये क्या बोलना चाह रहे हैं। यहाँ पे सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ की इन्होंने बता दिया है कि अगर आपके फंड wazirx पे हैं तो आपको Binance पे ट्रांसफ़र कर लेना चाहिए, क्योंकि ये wazirx वैलेट को कभी भी टेक लेवल पे यहाँ पे डिसेबल कर सकते हैं। That means कि आपको पता होगा कि अगर आप अपने फंड को wazirx टू Binance पे ट्रांसफर करते हैं लिंक करने के बाद तो कोई चार्जेस नहीं लगते थे, लेकिन अभी मार्केट की सिचुएशन जब से ख़राब है थोड़े मोड़े चार्जेस अभी लगने स्टार्ट हो गए, लेकिन आने वाले टाइम में हो सकता है कि वॉलेट डिसेबल कर दिया जाए और आपको हर एक ट्रांजेक्शन का अच्छा खासा फंड यहाँ पे फी एज ए यहाँ पे देना पड़ जाए। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे नीचे जो सर्विसेज इन्होंने प्रोवाइड किया था वो सर्विसेज था, इनका ऑल कंट्रोल इसके ऊपर नहीं था। और यहीं पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इन्होंने ये भी बताया है कि Binance ने कभी भी कोई ऑपरेशन, कोई कंट्रोल wazirx का नहीं किया है। साइन अप, केवाईसी, ट्रेडिंग, सब कुछ विड्रॉल वगैरह सब wazirx के फाउंडर टीम कंट्रोल करती थी और इसमें Binance का कोई भी हाथ नहीं है। तो wazirx के साथ जो इशूज चल रहे हैं उसके लिए भी सीजेड Binance ने कहा है कि ईडी के साथ मिलकर ये इशू को यहाँ पे फिक्स करना चाहेंगे। लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर निकल कर आती है कि इन्होंने जो बताया है कि quick thread on Binance and WazirX and some incorrect reporting. इन्होंने बताया कि Binance does not own any equity in Zanmai lab. Zanmai labs जो कि I N R pair को crypto में यहाँ पे wazirx के अंदर में पेयर प्रोवाइड करता था, वो जनमई लैब का जो लाइसेंस था वो wazirx के, के पास ही है, ये Binance का नहीं है। द मतलब wazirx के थ्रू ही, जनमई लैब के थ्रू यहाँ पे सारा काम होता था। लेकिन सीईओ जो है wazirx के, उन्होंने बताया था कि सारा लाइसेंस Binance के, के थ्रू है, वो भी हम दिखाएंगे। एंड यहाँ पे अब हम चलेंगे सीधा निश्चल शेट्टी के Twitter अकाउंट पर, यहाँ पे देखेंगे कि उन्होंने क्या बोला है इस, इस मसले में। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा भी जो कि आपको भी थोड़ा सा कंफ्यूज करेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम चल जाए चले आएंगे और यहाँ पे देखेंगे All user assets crypto and INR WazirX are safe. इन्होंने सबसे पहले बोला है, पचपन मिनट पहले का ये ट्वीट है कि अगर आप यहाँ से ट्रांसफर भी कर लेते हैं, सारा डेटा का रिपोर्ट इनके पास रहता है। एंड यहाँ पे जो आप देखेंगे कल की जो न्यूज़ थी उसमें इन्होंने जो जो डिबेट चल रहा था wazirx के सीईओ एंड यहाँ पे सीजेड Binance के बीच में, तो यहाँ पे आप देखेंगे इन्होंने फैक्ट्स बताया है wazirx एंड Binance के बारे में। WazirX was acquired by Binance, इसकी मैं एक प्रूफ भी दिखाऊंगा जहां की जहां की अभी सीजेड Binance इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट आप देखिएगा, ये जो है Binance के थ्रू लाइसेंस था एंड वही सर्विसेज प्रोवाइड करता था wazirx को। Binance ने ही wazirx के डोमेन ने, जैसे कि आप कोई भी वेबसाइट अगर पढ़ते हैं wazirx डॉट कॉम है तो वो डोमेन है, तो वो जो है वो प्रोवाइड किया है Binance ने wazirx को। Binance have root access of AWS server, उनके सर्वर का रूट एक्सेस भी Binance के पास है। Binance has all the crypto assets and जो भी crypto एसेट्स आपका wazirx पे है वो Binance का ही है। एंड जो भी ट्रेडिंग होती है क्रिप्टोज के, जो भी यहाँ पे प्रॉफिट्स होती है वो भी यहाँ पे, ये सारी चीज़ें जो होती है प्रॉफिट्स वगैरह सब Binance को जाती है। एंड यहाँ पे निश्चल सेठी एज ए बोला जाए तो एक तरह से आप ये वर्क करते हैं, जॉब करते हैं, इनका कहना ये है। एंड यहाँ पे आपको मैंने सारी डिटेल बता दिया। अब मैं फैक्ट आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर करूंगा जिसमें आप देखेंगे अगर सीजेड Binance ऐसा बोलते हैं तो फिर ये आप देखें, ये एक पोस्ट है जो कि 2019 का है, 21/11/2019 का, जिसमें Binance के बारे में, Binance का ही पोस्ट है कि Binance acquires India's leading digital assets platform WazirX to launch multiple fiat to crypto gateway, जिसमें इन्होंने खुद ही बोला है कि इन्होंने Indian leading crypto assets WazirX को यहाँ पे एक्वायर किया और आज ये यहाँ पे नकार रहे हैं। तो यहाँ पे अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो जो मेन मुद्दा यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है वो है ईडी का जो नोटिस है। उसके बाद यहाँ पे बात की गई है फ्रॉड मनी की एप्लीकेशन को यहाँ पे लोन प्रोवाइड करने की। बहुत सारे ऐसे ऐप आपने देखे होंगे जो कि इंस्टेंटली आपको केवाईसी वगैरह करने के बाद यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर देता है लोन। वहाँ पे क्या होता है, आपके डेटा को वो स्टोर कर लेते हैं, बाद में आपको वो कॉल करते हैं और आपको एक तरह से धमकियां देते हैं कि आपका वो किसी तरह का इलीगल, मतलब एक तरह से कोई एडिटिंग करके वीडियोस फोटोज बना के Social मीडिया पर शेयर कर देंगे और आपको फोर्स करते हैं पैसे के लिए। तो इस तरह का फेक ऐप के अंदर और साथ ही crypto एसेट्स को इंडिया से बाहर पैसे भेजने में भी ये पकड़े गए हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर मुझे चाइना में पैसा भेजना है तो इन्होंने कुछ ऐसा किया होगा, कांटेक्ट किया होगा और वहाँ से उन्होंने लिया होगा मनी और यहाँ से crypto में एसेट्स ट्रांसफ़र कर दिए होंगे, इनको लगा होगा कि कुछ तो पता ही नहीं चलेगा। तो इस तरह की एक्टिविटी में पकड़े गए। अब बात आती है कि हमारा crypto यहाँ पे सेफ है या नहीं। तो एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि होने के लिए पॉसिबिलिटीज़ कुछ भी हो सकती है, इन फ्यूचर कुछ भी हो सकता है। अगर आपके मन में इन सभी चीज़ों को जानने के बाद थोड़ा सा भी डाउट है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Binance का लिंक है जो कि वर्ल्ड का नंबर वन एक्सचेंज है। आप अपने फ्रेंड फंड्स को यहाँ पे सेव करने के लिए अभी के लिए ट्रांसफर कर सकते हैं। और अगर आपको Binance के ऊपर भी डाउट है तो Trust Wallet is a safe place. आप अपने की को कहीं भी लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए, कहीं भी ऑनलाइन आप अपना कोई भी की फ्रेज ईमेल में या कहीं भी सेव करके मत रखिए, क्योंकि जीमेल भी आपका सेव नहीं है। जीमेल यानी कि गूगल के फाउंडर सीईओ खुद ही ऐसे ऐसा बोलते हैं। कहीं भी नोट डाउन कर लीजिए और अपने फंड को आप ट्रस्ट वॉलेट में सेव रख सकते हैं। बाकी Binance के ऊपर रखना चाहो तो रख सकते हो, मेरा तो मैक्सिमम फंड Binance के ही ऊपर है। तो ये थी पूरी कहानी, मैंने आप लोगों को क्लियर कर दिया है। और आपके मन में अगर थोड़ा भी डाउट है तो अपने फंड्स को आप wazirx से वार कर सकते हैं, क्योंकि होने के लिए इन फ्यूचर कुछ भी हो सकता है। हालांकि इतनी जल्दी किसी भी एक्सचेंज को बंद करना भी आसान नहीं है। तो अभी देखते हैं क्या क्या चीज़ें आगे चल रही है। तो ये थी आज की वीडियो में कंप्लीट डिटेल। और भी कोई इन्फॉर्मेशन निकल कर आती है वीडियो के माध्यम से जरूर प्रोवाइड करूंगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने डाउट्स कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much watching this video. Good bye and take care.